हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप सभी लोग। स्वागत है आप सभी लोगों का इस यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे क्लास सिक्स NCERT English का चैप्टर नंबर वन, जिसका नाम है the three questions. ये फर्स्ट चैप्टर है इंग्लिश का और इसका सॉल्यूशन आज की इस वीडियो में हम देखेंगे। सारे Question Answers हम देखेंगे। So watch the video till the end and let's get started. तो सबसे पहले है कंप्रीहेंशन चेक। तो फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसका। Why did the king want to know answers to three questions. तो पूछा गया है आपसे सबसे पहले क्वेश्चन में कि जो राजा था वो उन तीन क्वेश्चंस का आंसर क्यों चाहता था, है ना। तो इसका आंसर होगा answer number one, the king wanted, जो राजा था वो चाहता था to know answers to three questions, तीन क्वेश्चंस का आंसर चाहता था, है ना। Because of the thought came to his mind that he would never fail if he knew answers to these three questions. वो इसलिए जानना चाहता था क्योंकि उसे लगा, उसने सोचा था, उसका विचार था कि अगर वो इन तीन क्वेश्चंस का जवाब पता कर ले, इन तीन क्वेश्चंस का जवाब उसे पता चल जाए तो वो अपनी लाइफ में कभी भी फेल नहीं होगा। ठीक है, तो ये है बात। फिर इसके बाद जो है सेकंड क्वेश्चन है, messengers were sent throughout the kingdom, यानी मैसेंजर्स को भेजा गया, यानी संदेश ले, ले जाने वालों को भेजा गया पूरे राज्य में, है ना, है ना, पूरे साम्राज्य में जो किंगडम था राजा का उसमें पूरा भेजा गया। मैसेंजर्स को क्यों भेजा गया उसका जवाब आपको देना है। तो यहाँ पे चार ऑप्शंस हैं, है ना। तो इनमें से जो ऑप्शन फोर है वो सही है। ये है to announce a reward for those who could answer the questions, यानी ये उन लोगों के लिए रिवॉर्ड मिलेगा, उन लोगों को रिवॉर्ड मिलेगा जो राजा को उसके जो तीन क्वेश्चंस थे उनका जवाब दे सकें। तो ये बात बताने के लिए मैसेंजर्स को भेजा गया। फिर इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री जो है वो है complete the following sentences by adding the appropriate parts of the sentences given in the box. तो यहाँ पे आपको जो है कुछ सेंटेंसेस हैं और उनके आगे एक खाली जगह है, एक ब्लैंक स्पेस है और वहाँ पे आपको कुछ लिखना है ताकि वो सेंटेंस कंप्लीट हो जाए। ठीक है, तो देखते हैं इसका आंसर। तो जो है इसका जो फर्स्ट है, फर्स्ट पार्ट है वो है many wise man answered the king's questions. जो बहुत सारे लोग थे, बहुत सारे समझदार लोग थे, उन्होंने राजा को जवाब दिए उसके, उनके राजा के क्वेश्चंस के, है ना। तो यहाँ पे उसके बाद ब्लैंक स्पेस होगा आपकी बुक में, तो वहाँ पे आप क्या लिखेंगे, वहाँ पे आप लिखेंगे but their answers were so varied that the king was not satisfied. लेकिन उनके जो जवाब थे वो इतने अलग-अलग थे कि राजा उनसे सेटिस्फाई नहीं हुआ, उनसे संतुष्ट नहीं हुआ। ठीक है, तो ये है। सेकंड पार्ट है someone suggested that there should be a council of wise man. तो किसी ने क्या सजेशन दिया, किसी ने ये सजेशन दिया कि एक काउंसिल होनी चाहिए, एक सभा होनी चाहिए वाइस मैन की, यानी समझदार लोगों की, है ना। तो आगे ब्लैंक स्पेस है, वहाँ पे आप लिखेंगे to help the king act at the right time, मतलब ताकि वो राजा को मदद कर सकें, ताकि राजा सही टाइम पे सही काम कर सके। तो ये है। इसके बाद इसका थर्ड पार्ट है someone else suggested that the king should have a time table. और उसके बाद आगे जो है ब्लैंक स्पेस है, तो मतलब क्या है, यहाँ तक का मतलब ये है कि someone else suggested that the king should have a time table. तो किसी ने ये सजेशन दिया कि राजा के पास एक टाइम टेबल होना चाहिए। और उसके बाद यहाँ से ब्लैंक स्पेस है, तो यहाँ पे आप लिखेंगे at and and follow it strictly, और इसको स्ट्रिक्टली फॉलो करें, है ना। तो किसी ने क्या सजेशन दिया कि राजा के पास एक टाइम टेबल होना, होना चाहिए और राजा को उसे स्ट्रिक्टली फॉलो करना चाहिए। उसके बाद अगला है फोर्थ पार्ट, और ये है the king requested the hermit. तो राजा ने जो है हेरमिट जो संन्यासी था उसको उससे रिक्वेस्ट की, क्या रिक्वेस्ट की, उसके बाद यहाँ पे ब्लैंक स्पेस है, वहाँ पे आप लिखेंगे, तो आप लिखेंगे टू आंसर थ्री क्वेश्चंस, यानी तीन क्वेश्चंस का जवाब देने की रिक्वेस्ट की राजा ने संन्यासी से, हेरमिट से। उसके बाद फिफ्थ पार्ट है इसका, the king washed and dressed the bearded man's wound. जो राजा था उसने क्या किया, जो बेयर्डेड मैन था यानी जो है जो दाढ़ी वाला आदमी था उसके जो घाव थे उसको, उसको धोया और उसको पट्टी की, है ना। तो ये है। उसके बाद यहाँ पे ब्लैंक स्पेस है, वहाँ पे आप क्या लिखेंगे, वहाँ पे आप लिखेंगे but the bleeding would not stop, यानी जो खून का बहना था वो नहीं रुक रहा था। इसके बाद है वर्किंग विद द टेक्स्ट, ठीक। तो इसका देख लेते हैं फर्स्ट क्वेश्चन, और ये है why was the king advised to go to magicians, यानी जो राजा था उसको जादूगरों के पास यानी मजीशियंस के पास जाने की सलाह क्यों दी गई, ये है हमारा क्वेश्चन, ठीक है। तो इसका आंसर आप लिखेंगे in answer to the first question, यानी फर्स्ट क्वेश्चन के जवाब में, in order to decide the right time for doing something urgent, कि अगर हमें ये डिसाइड करना है कि कोई काम, कोई अर्जेंट काम है और वो हमें करना है और उसका सही टाइम क्या होना चाहिए, यानी कब हमें वो वो काम करना चाहिए, one must have to look into the future. तो इसके लिए वो सही टाइम जानने के लिए हमें क्या करना होगा, भविष्य में देखना होगा, फ्यूचर में देखना होगा, है ना। एंड फिर उसके बाद since only magician can do that, और क्योंकि ये काम फ्यूचर में देखने का काम केवल कौन कर सकता है, मैजिशियंस कर सकते हैं। The king was advised to go to magicians, तो इसीलिए राजा को सलाह दी गई कि आप मैजिशियंस के पास जाइए, जादूगरों के पास जाइए। इसके बाद अब देखते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर टू, और ये है in answer to the second question, यानी दूसरे क्वेश्चन के जवाब में, whose advice did the people say would be important to the king, यानी लोगों ने किसके बारे में कहा कि उसकी एडवाइस राजा के लिए सबसे इम्पोर्टेंट होगी, तो ये आपको बताना है। तो देखते हैं इसका आंसर। तो सेकंड क्वेश्चन का आंसर है in answer to the second question, यानी दूसरे क्वेश्चन के जवाब में, सम सेड that, कुछ लोगों ने कहा, the most necessary to the king were his councillors, जो राजा के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है यानी सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है वो हैं उसके काउंसिलर्स, यानी जो उसकी जो सभा में जो मंत्री लोग हैं वो लोग, ठीक है। उसके बाद the other said the priests, तो बाकियों ने कहा कि जो प्रीस्ट हैं यानी जो पुजारी लोग हैं वो सबसे इम्पोर्टेंट हैं राजा के लिए। फिर उसके बाद the few said the few others choose the doctors, और बाकी जो कुछ लोग थे उन्होंने क्या कहा, उन्होंने डॉक्टरों को चुना, कि उन्होंने कहा कि डॉक्टर सबसे इम्पोर्टेंट है राजा के लिए। And yet others said that soldiers were most were the most necessary, और फिर उसके बाद कुछ लोगों ने कहा कि जो है जो सोल्जर्स हैं, जो सैनिक हैं, वो राजा के लिए सबसे इम्पोर्टेंट हैं। तो इस तरह से सब लोगों के अलग अलग मत थे, सबका मानने का अपना अपना तरीका था। तो ये हो गया हमारा सेकंड क्वेश्चन का आंसर। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर थ्री और इसका आंसर देखेंगे हम। तो सबसे पहले क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। What suggestions were made in answer to the third question, यानी जो थर्ड क्वेश्चन था उसकी, उसका जो जवाब था उसमें क्या-क्या सजेशंस लोगों ने दिए, यानी जो राजा था उसने काफ़ी लोगों से पूछा होगा, है ना, तो अलग-अलग लोगों ने क्या-क्या जवाब दिए, ठीक है। तो देखो इसका आंसर होगा in answer to the third questions some said science will be most important. तो कुछ लोगों ने कहा कि जो है साइंस सबसे इम्पोर्टेंट है, ठीक है। अदर्स सजेस्टेड फाइटिंग, और बाकी लोगों ने बोला कि फाइटिंग यानी लड़ाई, है ना, ये सबसे इम्पोर्टेंट है। And some said religious worship, यानी धार्मिक पूजा जो है वो सबसे इम्पोर्टेंट है, बाकी लोगों ने ये कहा। तो इस तरह से अलग-अलग लोगों ने इसका भी अलग-अलग तरीके से जवाब दिया।
इस सब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, और क्वेश्चन नंबर फोर है did the wise man win the reward. क्या जो वाइस मैन था, जो बुद्धिमान व्यक्ति था, उसने रिवॉर्ड जीता? If not why not. अगर नहीं जीता तो क्यों नहीं जीता, वो क्यों नहीं जीत पाया रिवॉर्ड? ठीक है, तो इसका आंसर होगा no the wise man did not win the reward. जो वाइस मैन था, जो बुद्धिमान व्यक्ति था, वो रिवॉर्ड नहीं जीत पाया। The king got different for all the three questions he asked. तो राजा ने उससे जो भी तीन क्वेश्चन पूछे, जब उस वाइस मैन ने यानी जो बुद्धिमान व्यक्ति था उसने उनका आंसर दिया, तो राजा के दिमाग में उन आंसरों को सुनकर और भी ज़्यादा क्वेश्चंस उठने लगे, है ना। He was not satisfied with any of them. तो वो उन क्वेश्चनों के आंसर जो वाइस मैन ने दिए थे उनसे सेटिस्फाइड नहीं था, उनसे संतुष्ट नहीं था। ठीक है, उसके दिमाग में और भी क्वेश्चंस उठने लगे फिर, तो इसलिए जो है वाइस मैन वो रिवॉर्ड नहीं जीत पाया। के बाद देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर फाइव, और ये है how did the king and the hermit help the wounded man. ठीक है, तो क्या है, जो राजा है और जो हेरमिट था यानी जो संन्यासी था, है ना, संन्यासी था, उसने, उन्होंने घायल व्यक्ति की, घायल मैन की सहायता कैसे की, तो ये आपको बताना है। ठीक है, तो इसका आंसर होगा the king and the hermit help the wounded man by providing him the shelter and protected from the army. ठीक है, तो जो राजा था और जो संन्यासी था उन्होंने क्या किया, उस घायल आदमी के लिए उसको रहने के लिए जगह दी और उसको आर्मी से बचाया यानी फौज से बचाया। ठीक है, सैनिकों से बचाया। फिर आगे देखिए, the king washed and covered the wound of the man with his handkerchief. तो राजा ने अपना रुमाल निकाला और उसके जो घाव पर बांधा, पहले उसने उस घायल आदमी के घाव को धोया, है ना, और उसको फिर क्या किया, अपने रुमाल से उस घाव पर अपना रुमाल बांध दिया। But the blood would not stop flowing. लेकिन रुमाल बांधने के बाद भी उससे जो खून निकल रहा था वो नहीं रुका। फिर उसके बाद देखो, the king redressed the wound until it stopped bleeding. तो जो है राजा ने क्या किया, बार बार उसकी जो पट्टी थी वो बदलता गया जब तक कि वो रुक नहीं गया, खून बहना वहाँ से रुक नहीं गया। They took him to hut for taking rest and king also gave him fresh water after being relaxed. तो जो है वो दोनों यानी जो एकांतवासी था, जो संन्यासी था और जो राजा था, वो दोनों उस घायल आदमी को झोपड़ी में ले गए, है ना, और उसको, उसको पीने के लिए पानी भी दिया। ठीक है, तो ये है इस क्वेश्चन का आंसर।
इसके बाद अब देखेंगे question number six. Question number six और इसका फर्स्ट क्वेश्चन है, जो क्वेश्चन नंबर सिक्स है इसके दो पार्ट हैं, इसके दो पार्ट हैं, ठीक है। तो एक एक करके दोनों पार्ट्स को देखेंगे। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो पहला पार्ट है वो है who was the bearded man, यानी दाढ़ी वाला आदमी कौन था, ठीक है। तो bearded man was the enemy of the king, जो दाढ़ी वाला आदमी था वो राजा का दुश्मन था। Who swore to revenge revenge him for seizing of his property and putting his brother to death. तो वो राजा से क्या लेना चाहता था, जो राजा से अपना बदला लेना चाहता था, क्योंकि राजा ने क्या किया था, उसकी जो प्रॉपर्टी थी वो वो जब्त कर ली थी, यानी उससे छीन ली थी और उसके भाई को मरवा दिया था, ठीक है। तो इसलिए आगे है सेकंड पार्ट है इसका, why did he ask for the king's forgiveness. तो उसने राजा से माफ़ी क्यों मांगी, ठीक है। तो देखो इसका आंसर होगा he asked for the king's forgiveness as the king had saved his life. तो उसने राजा से माफ़ी मांगी क्योंकि राजा ने उसकी जान बचाई थी। He came there for taking revenge from the king but instead the king helped him to get better. तो वो तो राजा से बदला लेने आया था, बदला लेने आया, आया था, लेकिन जो है राजा ने क्या किया, उसकी मदद कर दी, है ना। और इससे राजा ने उसकी मदद की और उसको ठीक होने में भी मदद किया। तो इस तरह से राजा ने उसकी मदद की और इसीलिए उसने फिर राजा से माफ़ी मांगी। इसके बाद अब देखेंगे अपना क्वेश्चन नंबर सेवन और ये है the king forgave the bearded man. जो राजा था उसने दाढ़ी वाले आदमी को माफ़ कर दिया था। What did he do to show his forgiveness. तो उसने क्या किया, अपनी दयालुता या अपनी क्षमा शक्ति, माफ़ करने की शक्ति दिखाने के लिए राजा ने क्या किया, ठीक है। तो the king showed his forgiveness by sending his servants and his own doctor to took after to look after him, ठीक है। तो क्या हुआ, जो राजा था उसने क्या किया, उसने अपने सर्वेंट्स भेजे, अपने नौकर भेजे और अपने डॉक्टर भेजे, ताकि वो लोग क्या कर सकें, उस जो दाढ़ी वाला आदमी था, है ना, उसकी मदद कर सकें, उसको ठीक कर सकें, उसका ध्यान रख सकें। And he promised to give back the wounded man his property, ठीक है। और उसने क्या किया, वो जो घायल व्यक्ति था यानी जो दाढ़ी वाला आदमी था, उसको उसकी प्रॉपर्टी वापस देने का उसने प्रॉमिस किया उस आदमी से, ठीक है। तो ये है।
फिर इसके बाद अब हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर एट और ये है what were the hermit's answer to the three questions. जो राजा के पास आप जानते हैं तीन क्वेश्चंस थे और वो उन क्वेश्चंस का जवाब ढूंढ रहा था। तो हेरमिट ने उसको उन तीन क्वेश्चंस के क्या जवाब दिए ये आपको बताना है। राइट ईच आंसर सेपरेटली, हर आंसर को अलग से लिखो। Which answer do you like most and why, और कौन सा आंसर आपको सबसे अच्छा लगा और क्यों। ठीक है, तो इसका आंसर देखेंगे तो आंसर नंबर एट होगा। तो एट के जो है सबसे पहले देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन का उसने क्या आंसर दिया। The hermit said in answer to king's first question the hermit said that there is only one important time now. तो हेरमिट ने कहा कि जो सबसे इम्पोर्टेंट टाइम है वो क्या है, वो है नाउ, यानी जो प्रेजेंट का जो टाइम है वही सबसे इम्पोर्टेंट है, है ना। It is the only time when you have power to act, और यही वो समय है जब आप कुछ कर सकते हैं, आपके पास कुछ करने की शक्ति होती है, कुछ करने की पावर होती है, वो है प्रेजेंट टाइम। क्योंकि फ्यूचर में क्या होगा कोई नहीं जानता, और पास्ट जो पास्ट है उसमें जो हो चुका है उसको बदला नहीं जा सकता, तो इसलिए सबसे इम्पोर्टेंट टाइम है नाउ यानी प्रेजेंट। फिर देखते हैं in answer to king second question, यानी दूसरे क्वेश्चन के जवाब में हेरमिट ने क्या कहा। The hermit said that the most important person is the one with whom we are at the present. जो सबसे इम्पोर्टेंट इंसान है वो है वो वो है जिसके साथ आप प्रेजेंट में हैं। ठीक है, तो वो सबसे इम्पोर्टेंट पर्सन है। और उसके बाद जो थर्ड है, in response to king's third question the hermit answered that the most important thing to do is to do that person good. तो जो सबसे इम्पोर्टेंट काम है दुनिया का वो क्या बताया हेरमिट ने, उसने कहा कि जो सबसे इम्पोर्टेंट काम है वो है जो आपके सामने जो इंसान खड़ा है उसकी भलाई करो, है ना, उसके लिए कुछ अच्छा करो, उसकी मदद करो। तो ये है तीसरा सबसे तीसरे क्वेश्चन का आंसर जो राजा ने हेरमिट से पूछा था। अब आगे देखिए, I like the answer of the first question the most, यानी मुझे जो है फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर सबसे अच्छा लगा। ये आप लिखेंगे because time है सुप्रीम पावर, यानी जो टाइम है उसके पास सुप्रीम पावर है, यानी वो सबसे ज़्यादा शक्तिशाली है। सबसे सबसे ज़्यादा शक्तिशाली कौन है, टाइम है। It can take you to height if you do something good and can also make you fall on ground if you won't act in presence.
तो ऐसा है कि अगर आप कुछ अच्छा करते हैं तो टाइम आपको बहुत ऊपर ले जाएगा, यानी आपको बहुत सक्सेस देगा। लेकिन अगर आप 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 अगर प्रेजेंट में रहकर काम नहीं करेंगे और फ्यूचर के बारे में सोचेंगे या पास्ट के बारे में सोचेंगे तो आप आप बर्बाद हो जाएंगे, आप बर्बाद हो जाएंगे। ठीक है, तो ये है one should live and act according to present, और हर आदमी को प्रेजेंट के हिसाब से काम करना चाहिए। तो ये है बात, ठीक है। तो इस तरह से ये Question Answers यहाँ पे फिनिश हो जाते हैं। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कर दीजिए, इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि आने वाली फ्यूचर वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों को टाइम टाइम पर मिलती रहे।